Hlo guys, कैसे हैं आप सभी। SUDAN ACADEMY के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है क्योंकि अक्सर देखा गया है हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के सभी एग्ज़ाम में haryana ke nritya में से एक या दो प्रश्न आते ही आते हैं। कुछ प्रश्न ऐसे होते हैं जो वो एग्जामिनर सीधा पूछ लेते हैं और कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जो एग्जामिनर थोड़ा सा घुमाकर पूछते हैं। जैसे हरियाणा का सबसे पुराना और महाभारत काल का नृत्य कौन सा है, हरियाणा का राजकीय नृत्य किसे कहते हैं, हरियाणवी गिद्धा किस नृत्य को कहते हैं या किस नृत्य में प्रश्न उत्तर होते हैं। आपने ज़रूर पढ़ा होगा पर कई बार हमको याद नहीं आ पाता क्योंकि हम थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाते हैं जिस हिसाब से एग्जामिनर क्वेश्चन पूछता है। आज की इस वीडियो में हम डिटेल से करने वाले हैं haryana ke nritya और मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो देखने के बाद आपका haryana ke nritya टॉपिक में से एक या दो जो भी क्वेश्चन आते हैं वो आपके पक्के होने वाले हैं। तो आइए बिना समय गवाए हम शुरू करते हैं आज की वीडियो को। पूरी वीडियो देखिए, आपको पूरा बेसिक्स क्लियर होगा, जितने भी haryana ke nritya हैं उन उनके पीछे क्या-क्या कॉन्सेप्ट हैं। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले बहुत ही इंपॉर्टेंट नृत्य है हमारे पास, अक्सर क्वेश्चंस आते हैं इस नृत्य के कि dhamal nritya किसे कहते हैं या फिर dhamal nritya किस टाइम का नृत्य है। देखिए जो dhamal nritya है, पहली बात यह है कि वो पुरुषों द्वारा किया जाता है। हरियाणा का सबसे पुराना नृत्य है। अगर कई बार क्वेश्चन आता है कि हरियाणा का सबसे पुराना नृत्य कौन सा है तो वो आपका होगा dhamal nritya। और यह नृत्य फसल की कटाई से पहले चांदनी रात को खुले खेतों में किया जाता है। और अगर आपके पास क्वेश्चन आता है कि महाभारत काल के समय का नृत्य कौन सा है तो dhamal nritya ऐसा नृत्य है जो महाभारत काल के समय का नृत्य है। 1967 गणतंत्र दिवस पर पहली बार इसे परफॉर्म किया गया था। तो यहाँ से आपका ये क्वेश्चन क्लियर हो गया है कि सबसे पुराना नृत्य कौन सा है और महाभारत काल का नृत्य कौन सा है, तो वो आपका रहेगा dhamal nritya। आइए देखते हैं अब अगला नृत्य। अब कई बार क्वेश्चंस आते हैं कि मेवात से जुड़े हुए नृत्य कौन से हैं, या फिर ये क्वेश्चन पूछ लेगा कि मंजीरा किस क्षेत्र से जुड़ा हुआ नृत्य है। तो देखिए मेवात से जुड़े हुए जो हमारे पास नृत्य हैं वो मेनली दो टाइप के नृत्य हैं, एक है manjira nritya और एक है ratwayi nritya। तो manjira nritya है बेसिकली मेवात में होता है। मेवात क्षेत्र में सामूहिक रूप से किया जाता है यह नृत्य। यह नृत्य बेसिकली मुस्लिमों ने शुरू किया था।
और नेक्स्ट वन हमारे पास आता है ratwayi nritya. ये भी मेवात एरिया में होता है। मेवात क्षेत्र में वर्षा काल में सामूहिक रूप से यह नृत्य किया जाता है। इसका नाम है ratwayi nritya. आइए अब देखते हैं अगला नृत्य। तो अब हमारे पास अगला नृत्य आता है raas nritya. देखिए, raas nritya की फर्दर दो कैटेगरीज हैं। raas nritya को भी दो भागों में बांटा गया है। सबसे इसमें पहला भाग और दूसरा भाग क्या होने वाला है, आइए डिस्कस करते हैं। इस नृत्य के मुख्यतः दो भाग हैं। पलवल और फरीदाबाद में बेसिकली यह नृत्य ज़्यादा किया जाता है। तो जो इसका पहला भाग है वो रहेगा तांडव। raas nritya का पहला भाग रहेगा तांडव नृत्य, और ये बेसिकली पुरुष प्रधान नृत्य होता है। तांडव नृत्य को पुरुष करते हैं। और जो दूसरा रहेगा वो रहेगा लास्य नृत्य। ये बेसिकली स्त्री प्रधान नृत्य होता है। लास्य नृत्य को पुरुष नहीं देख सकते। ये भी कई बार क्वेश्चन आ जाता है कि कौन से नृत्य को पुरुष नहीं देख सकते, तो वो रहता है लास्य नृत्य, इसको पुरुष नहीं देख सकते। और यह raas nritya की एक सब कैटेगरी है। आइए अब चलते हैं आगे। raas nritya बेसिकली भगवान श्री कृष्ण और रासलीला से संबंधित है। अब हमारे पास जो अगला नृत्य है ये भी एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नृत्य है। इसका नाम है gangaur nritya. ये बेसिकली हिसार में किया जाता है और वैसे यह नृत्य राजस्थान का है। अगर इसका ओरिजिन देखें तो यह नृत्य राजस्थान का है, पर हरियाणा के हिसार में इस नृत्य को किया जाता है। यह नृत्य भगवान शिव और माता पार्वती से संबंधित है। तो कई बार यह क्वेश्चन आ जाता है कि gangaur nritya हरियाणा में कहाँ किया जाता है, तो इसका सही आंसर होगा gangaur nritya हरियाणा के हिसार में किया जाता है। तो अगला जो नृत्य है वो हमारे पास है saang nritya. देखिए, सांग को बेसिकली लकड़ी के बने तख्त पर किया जाता है और कृष्णलाल भट्ट थे जो, वो सांग परंपरा के जनक थे। कृष्णलाल भट्ट जी को सांग परंपरा के जनक माना जाता है और saang nritya को ही हरियाणा का राजकीय नृत्य भी कहा जाता है। और ये क्वेश्चन आया भी हुआ है एग्जाम में कि हरियाणा का राजकीय नृत्य किसे कहा जाता है, तो इसका सही आंसर होगा saang nritya. saang nritya को हरियाणा का राजकीय नृत्य भी कहा जाता है। अब अगला जो हमारे पास नृत्य है वो है ghumar nritya. जिन जिलों की सीमा बेसिकली राजस्थान से लगती है वहाँ पर यह नृत्य ज़्यादातर होता है, तो इस नृत्य को हम ghumar nritya कहेंगे। पर जो अगला नृत्य है हमारे पास वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है और इस नृत्य का नाम है jhoomar nritya. और ये नृत्य स्त्रियों द्वारा किया जाता है और यह नृत्य पंजाब से आया है। इसका जो ओरिजिन था वो पंजाब था। इस नृत्य को पहले पंजाब में किया जाता है और अब भी किया जाता है। उसके बाद हमने हरियाणा में इसे इम्प्लीमेंट किया।
यह नृत्य पंजाब से आया है, इसलिए इस नृत्य को हरियाणवी गिद्दा भी कहा जाता है। देखिए, ये क्वेश्चन आया हुआ है एग्जाम में कि हरियाणवी गिद्दा किस नृत्य को कहा जाता है। तो जो झूमर नृत्य है उस नृत्य को हरियाणवी गिद्दा कहा जाता है। यह नृत्य स्त्री द्वारा किया जाता है। यह नृत्य स्त्रियों द्वारा विवाह में किया जाता है, त्यौहार या खुशी में किया जाता है। तो ये भी एक इम्पोर्टेंट नृत्य है। आइए देखते हैं अब अगला नृत्य। अगला नृत्य है हमारे पास teej nritya. ये भी बेसिकली स्त्रियों द्वारा ही किया जाता है। यह नृत्य स्त्रियों द्वारा तीज के त्यौहार के अवसर पर होता है। वर्षा के स्वागत के लिए इस नृत्य को किया जाता है। ये बेसिकली सावन माह के माह में होता है। इसमें लकड़ी को, लड़की को सॉरी, ओधली या फिर संधारा गिफ्ट के रूप में दिया जाता है। पिंग पाटड़ी का संबंध भी teej nritya से ही है। तो आइए अब देखते हैं अगले नृत्य को। ये नृत्य हमारे पास रहेगा विवाह से संबंधित। तो ये इस वीडियो में या इन नोट्स में मैंने आपकी कैटेगरी बनाई हुई है कि विवाह से संबंधित कौन से नृत्य हैं, वर्षा काल से संबंधित कौन से नृत्य हैं। तो इसमें आप सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही आसानी हो जाएगी। तो आइए जानते हैं विवाह से संबंधित नृत्य। सबसे पहला हमारे पास आता है सुहाग नृत्य। इस नृत्य को लड़कियां करती हैं और ये विवाह से संबंधित नृत्य है। दूसरा नृत्य हमारे पास आता है घोड़ी नृत्य। इस नृत्य को बेसिकली लड़के करते हैं और यह भी विवाह से संबंधित नृत्य ही है। आइए देखते हैं अगली कैटेगरी, बच्चों से या नवजात बच्चों से या पुत्र से संबंधित नृत्य कौन-कौन से हैं। तो इसमें सबसे पहला जो हमारे पास नृत्य रहेगा वो रहेगा छठी नृत्य। ये स्त्रियों द्वारा किया जाता है। यह नृत्य स्त्रियों द्वारा शिशु जन्म के छठे दिन रात्रि में किया जाता है। जब कोई छोटा बच्चा पैदा होता है तो उस बच्चे के पैदा होने के छठे दिन में इस नृत्य को रात्रि में किया जाता है। इसमें बच्चों को उबली गेहूं चने बांटे जाते हैं, जिसे बाकली भी कहते हैं। और दूसरा नृत्य हमारे पास रहेगा पीलिया नृत्य। पुत्र रत्न की प्राप्ति पर इस नृत्य को किया जाता है। देखिए, कई बार कुछ कपल्स ऐसे होते हैं जो चाहते हैं कि हमारे घर में पुत्र रत्न की प्राप्ति हो, उनके घर में पुत्र पैदा हो। तो जब पुत्र उनके घर में पैदा होता है तो उस ओकेशन पर इस नृत्य को किया जाता है, जिस नृत्य का नाम है पीलिया नृत्य। उम्मीद करता हूँ आपको साथ के साथ बेसिक्स भी क्लियर हो रहे होंगे।
तो आइए अब चलते हैं नेक्स्ट कैटेगरी की तरफ। होली से जुड़े नृत्य कौन-कौन से हैं? तो देखिए ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो अक्सर आ जाते हैं एग्जाम में कि होली से जुड़ा हुआ नृत्य कौन सा है। सबसे पहले आपके पास रहेगा phaag nritya, यह भी स्त्रियों द्वारा किया जाता है। यह नृत्य स्त्रियों द्वारा होली में दो सप्ताह पूर्व रात्रि में किया जाता है। और जो हमारे पास दूसरा नृत्य है ये अपने आप में बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट नृत्य है और इस नृत्य में से अक्सर क्वेश्चन आता भी है। loor nritya लड़की प्रधान नृत्य है ये। पहली बार वो ये भी पूछ सकते हैं कि loor nritya लड़का प्रधान नृत्य है या लड़की प्रधान नृत्य है। तो यह नृत्य होली के मौसम में हरियाणा के ज़्यादातर बांगर क्षेत्र में किया जाता है और इस नृत्य को पुरुष नहीं देख सकते। इस नृत्य में प्रश्न उत्तर होते हैं। देखिए एक बार क्वेश्चन आया था कि हरियाणा के किस नृत्य में प्रश्न उत्तर होते हैं, तो इसका सही आंसर है loor nritya में प्रश्न उत्तर होते हैं। अब नेक्स्ट कैटेगरी है हमारी वसंत ऋतु का नृत्य। जो वसंत ऋतु है उनसे संबंधित नृत्य हमारे पास कौन-कौन से हैं। सबसे पहला हमारे पास आता है daff nritya. वसंत ऋतु के आगमन पर किया जाता है। इस नृत्य में वीर और श्रृंगार रस की प्रधानता होती है। देखिए कई बार एग्जाम में ये क्वेश्चन भी आ सकता है कि किस नृत्य में वीर और श्रृंगार रस की प्रधानता होती है, तो इसका सही आंसर रहेगा daff nritya. daff nritya में वीर और श्रृंगार रस की प्रधानता होती है। daff nritya पहली बार सन 1969 में गणतंत्र दिवस समारोह में प्रस्तुत किया गया था। अब हमारे पास अगला नृत्य आता है, वो आता है kheda nritya. देखिए ये शोक के टाइम में किया जाता है और इस नृत्य को जब परिवार में किसी बुजुर्ग की मृत्यु हो जाती है, किसी बुजुर्ग की मौत हो जाती है, उस ओकेशन पर इस नृत्य को किया जाता है और इस नृत्य का नाम है kheda nritya. कुछ कंफ्यूजन भी होगी बच्चों में kheda nritya और khodiya nritya की, और मैं आपकी कंफ्यूजन इस वीडियो में दूर करने वाला हूं। आइए अब नेक्स्ट कैटेगरी में चलते हैं। गोगा जी से संबंधित नृत्य कौन से होंगे। हमने पहले पढ़ा था छठी नृत्य, जो नवजात बच्चे के पैदा होने के बाद छठे दिन में किया जाता है, और अब हम पढ़ने वाले हैं छड़ी नृत्य। छड़ी नृत्य देखिए पुरुषों द्वारा किया जाता है। यह नृत्य गोगा नवमी पर पुरुषों द्वारा गोगा पीर की पूजा के बाद रात्रि में किया जाता है और इस नृत्य को बांस के डंडे पर कपड़ा लपेट कर किया जाता है। तो ये गोगा जी से संबंधित नृत्य है। और गोगा नृत्य जो हमारे पास अगला नृत्य है वो ऐसा रहेगा, गोगा पीर के भक्तों द्वारा स्वयं को जंजीरों से पीटना।
इस नृत्य में गोगा पीर जी के जो भक्त हैं स्वयं को जंजीरों से पीटते हैं। गोगा जी का वाहन नीला घोड़ा होता है। कई बार क्वेश्चन आ सकता है कि गोगा जी का वाहन किसे माना जाता है या गोगा जी का वाहन कौन सा है, तो इसका सही आंसर होगा नीला घोड़ा। गोगा जी को सांप का रक्षक कहा जाता है। और ये क्वेश्चन काफ़ी बार एग्जाम में आ चुका है कि सांप का रक्षक किसे कहा जाता है, तो इसका सही आंसर होगा गोगा जी को सांप का रक्षक कहा जाता है। तो अब काफ़ी बच्चों के दिमाग में एक छोटी सी कंफ्यूजन रहती है khodiya nritya और kheda nritya की। देखिए, kheda nritya मैंने आपको अभी पढ़ाया है कि kheda nritya जब परिवार में किसी बुजुर्ग की मौत हो जाती है वो नृत्य उस ओकेशन पर किया जाता है। पर अब जो दूसरी कैटेगरी है वो हमारी है khodiya nritya की। तो khodiya nritya बेसिकली स्त्रियों द्वारा किया जाता है। यह नृत्य स्त्रियों द्वारा नववधू के आगमन से पहले रात्रि में किया जाता है। जब घर में नई बहू आने वाली होती है उसके आने से एक दिन पहले रात्रि में इस नृत्य को किया जाता है। बारात जाने के बाद पीछे से घर में महिलाएं दूल्हा बनती हैं और इस नृत्य को करती हैं। इस नृत्य को khodiya nritya कहते हैं। तो अब हमारे पास आज की इस वीडियो में जो लास्ट नृत्य है वो रहेगा नीम भराई नृत्य। शादी में लड़के द्वारा इस नृत्य को किया जाता है। लड़का लड़की के प्रवेश द्वार पर छड़ी मारता है। उस ओकेशन पर किए जाने वाले नृत्य को नीम भराई नृत्य कहते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको यह वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी और इस वीडियो में आपने काफ़ी हद तक अपना बेसिक्स क्लियर किया होगा और ये वीडियो आपके आने वाले एग्ज़ाम में काफ़ी आपका मोराल बूस्टअप भी करेगी। प्लस आप इस वीडियो में स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं और अच्छे से नोट्स बनाकर अपनी तैयारी भी कर सकते हैं। इस वीडियो में काफ़ी क्वेश्चन डायरेक्टली भी आते हैं और इनडायरेक्टली भी आते हैं और जितने क्वेश्चन अब तक यहाँ पर आए हैं HSSC के एग्ज़ाम्स में, मैंने वो ज़्यादातर क्वेश्चन को इस वीडियो में डाला है ताकि आपकी तैयारी अच्छे तरीके से हो सके। मैं उम्मीद करता हूँ आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा और haryana ke nritya से संबंधित जो भी आपके डाउट्स हुए होंगे काफ़ी हद तक वो क्लियर भी हुए होंगे। तो आने वाली वीडियो को देखने के लिए और हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के एग्ज़ाम की तैयारी करने के लिए आप sudan academy के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल से जुड़ें और अपना मोराल और स्टडी लेवल दोनों को ही बूस्ट अप करें। इस चैनल पर हरियाणा जीके के साथ-साथ आपको मैथ रीजनिंग और हरियाणा से संबंधित जितनी भी जॉब्स हैं उसकी भी जानकारी दी जाती है। तो अपनी स्टडी को बूस्ट अप करें और sudan academy के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल से जुड़ें। Thanks for watching.